हाई गाईज, वल्कम बैक टू माई चैनल इस सर्धियों में आपकी स्किन का कोई निखार ना छीन ले उसकी नमी कोई चुरा ना ले और उसमें किसी प्रकार की रफ और टप ड्राइनेस ना हो तो मैं आज आप से सेयर करने वाली हूँ 6 टिप हमारी सबसे पहली टिप है कि सुभा और शाम आप अपने स्किन को किसी अच्छी मोश्राजिं क्रीम से नरिज कीजिए नरिज करने से आपकी स्किन मुर्जाने से बचेगी उसमें रिंकल्स की प्रॉब्लम नहीं होगी और फाइन लाइन भी नहीं होगी आपका चेहरा मोश्राजिं लगाने से ग्लू भी करेगा और चेहरा आपका चमकदार भी रहेगा तो थी हमारी पहले टिप सेकेंड टिप है अपने स्किन को डिहाइडरेशन से बचाने के लिए आपको धेर सारा पानी पीना है इसा नहीं है कि सर्दी है तो आप पानी ना पीए शर्दियों में भी आप भरपूर पानी पीए इससे इसकी डिहाइडरेशन से बचेगी ड्राइलेस से बचेगी और इसकिन का नैश्रल ग्लो नाप हो जाए इसके लिए आपको टोनर अपलाई करना है तो किसी अच्छी क्वाल्टी का टोनर आप अपने इसकिन पर जरूर अपलाई करें टोनर अप्लाई करने के बार अगेन आपको अपने चेहरे पर फिर से एक अच्छा सा मॉस्टराइजर अप्लाई करना है मॉच्राजर लगाने से स्किन ड्राइने से बची रहेगी और जो सर्दियों की सर्धवाय हैं वह आपकी स्किन का ग्लोन नहीं चुरा पाएंगी और उन्हें ड्राइन नहीं कर पाएंगी हमारी फोर्थ टिप है कि हबते में आपको दो बार अपने चेहरे को स्क्रब करना स्क्रब करने से आपके स्किन के डेट से रिमूब हो जाएंगे और आपकी स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा इसकिन आपकी कुमल हो जाएगी और तच्छा आपकी एकदम चिकनी या टिप हमारी है संस्क्रीम यानि कि अब हमें अपनी स्किन पर संस्क्रीम लगाना है सरती है तो भी आप लगाए संस्क्रीम लगाने से आपका नेचरल ग्लो बना रहेगा क्यूंकि सूर की हामफूल किने हमारा नेचरल ग्लो छीन लेती है से हमारी स्किन में कैंसर तक की फ्र भी बना रहेगा और जो स्कीन में बहुत ज्यादा टैनिंग है उससे भी आप संस्क्रीन जरूर अपलाई करें अब आते हैं अपनी लास्ट टिप याने की सिक्स टिप पर तो अपनी इसकीन को अंदर से कोशन देने की जुरूरत है इसके लिए आपको अपनी डायेट को थोड़ा सा सुधारना होगा इसके लिए आपको बहुत सारे ड्राइब फूर्स मुनाट्स हरी सब यानी ग्रीन वेजेटेबल्स पूर्टीन से भरी हुई दालों का इससे आपकी स्कीन अंदर से ग्लो करेगी उसमें अंदर से निखार आएगा और इस सर्दियां आपकी इसमें बिल्खुल भी ड्राइब और रफ एंड टफ नहीं होगी और उसमें नेचरल ग्लोव बना रहेगा तो आई होब मेरी ये वीडियो आपके लिए हेल्फुल होगी आपके कान के होगी तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टोपिक के साथ अब तक के लिए बायवाय मेरी चनल को तेखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्युक्त